नवरात्रि चल रहे हैं और ये चंडी चंडी देवी मंदिर है और यहाँ पे बहुत ही शुभ, यहाँ पे बहुत ही श्रद्धालु अपने आते हैं दूर दूर से और नवरात्रि में बहुत भीड़ रहती है, वैसे भी यहाँ बहुत भीड़ रहती है। ये एक बहुत प्रसिद्ध मंदिर है और हम तो यहाँ आते ही रहते हैं और नवरात्रों में यहाँ अच्छी खासी भीड़ रहती है।
अच्छा, तो किस तरह दर्शन हुए आज आपको देवी?
बहुत अच्छे दर्शन हुए हैं।
क्या मांगा?
मांगा मांगे भी कुछ नहीं, हम तो सिर्फ दर्शन करने आते हैं।
अच्छा, नवरात्रों में विशेष पूजा होती है, विशेष दर्शन होते हैं, श्रृंगार होता है।
हाँ, विशा विशेष पूजा होती है, विशेष श्रृंगार होता है, विशेष आरतियाँ होती हैं, विशेष भोग लगते हैं।
माता के दर्शन करने मैं आती रहती हूँ। बहुत अच्छे दर्शन करके मन को बहुत शांति मिलती है और यहाँ पर आके मुझे बहुत अच्छा लगता है। आए दिन हम यहाँ पर आते हैं दर्शन के लिए और आज तो वैसे भी नवरात्रियों का टाइम चल रहा है तो बहुत ही सुंदर दर्शन हुए। श्रद्धालुओं में तो बहुत उत्साह है, बहुत भीड़ है इस समय, मैंने आप Haridwar भरा हुआ है।
अच्छा, तो किस तरह से पूजा करते हैं, किस तरह क्या चढ़ाया जाता है?
माता रानी को तो जो भी है फल प्रसाद ये सब चढ़ाया जाता है, फूल इससे पूजा की जाती है। जब आपके मन में श्रद्धा होती है तो ऐसी कोई भी दिक्कत परेशानी होती, ना कोई गर्मी लगती है ना कुछ लगता है। सिर्फ मन में एक भाव होता है कि हमें दर्शन करने हैं और बस हम आके यहाँ पर दर्शन करते हैं।
अच्छा, क्या
दर्शन बहुत अच्छे हुए हैं और इसके साथ साथ ये एक पावन हफ्ता है माता रानी का, उसके लिए यहाँ पे सभी श्रद्धालु लोग आते हैं और अपनी मनोकामनाएं के लिए आते हैं यहाँ पे, और वो पूरी भी होती है।
इस तरह का पूजन
नहीं सर, चाहिए कुछ नहीं, बस मन था आने का, आ गए, और बाकी माता का आशीर्वाद है वही बहुत है।
कुछ ना कुछ मन में।
जब नवरात्रों को तो आप देख रहे हैं जिस प्रकार की चैत्र पर चैत्र के नवरात्रे चल रहे हैं, माँ भगवती के सभी लोग देश विदेश से भी, यहाँ से भी, सब जगह से लोग माँ भगवती के आराधना करने के लिए, पूजन पाठ हवन के लिए आ रहे हैं और माँ भगवती से अपनी मनोकामनाएं मांग रहे हैं। नवरात्रों में विशेष रूप से जो है ज़्यादातर श्रद्धालु जो है माँ भगवती के मंदिर में मनोकामना मांगने के लिए, माँ के दर्शन करने के लिए आते रहते हैं। और चूँकि नवरात्र हैं तो नौ रूपों में माँ की पूजा होती है, तो प्रतिदिन यहाँ पर नौ रूपों में माँ भगवती की पूजा अर्चना चलती है। और अष्टमी में जैसे कन्या जिमा करके भंडारा वगैरह करके, नवमी के दिन नवमी का माँ भगवती पूजन करके और कन्या वगैरह जिमा करके भंडारा इत्यादि का कार्य यहाँ और चेक किया जाता है। और सभी लोग यहाँ पर माँ भगवती के दर्शन कर रहे हैं और पुण्य का लाभ ले रहे हैं।